Hi friends, Namaste, Good morning, कैसे हैं आप लोग? आज हम सीखने वाले हैं हमारा बहुत ही खुबसुरत एक आर्ट-form और वो है Mosnoch Art तो आज हम इसके 5 något को ट्रांस्फर्म करने वाले हैं यह बहुत ही खुबसुरत दिखने वाला Mosnoch Art में आप देख सकते हो यह है मेरा First Attempt और first attempt में ही ये बहुत ही खुबसुरत बन किया आया है को क्या गलती नहीं करनी है और किन-किन बातों का इसमें ध्यान रखना है इसका discussion हम आगे वीडियो में करेंगे वीडियो को skip करके बिल्कुल भी मत देखना क्योंकि अगर कोई information आप से छूट गई तो आपका मोजाइकार्ट है वो बिगड़ भी सकता है तो चलो देर ना करते हुए इस खुबसुरत पीस को बनाना शुरू करते है यहाँ पे मैंने ले लिया है यह केक बेस आपके पास यह ना हो तो आप काड़बोड ले सकते है और या फिर आप MDF पर भी इसे बना सकते है और यहाँ पे मैंने कर लिये है कुछ circle draw और उस पे हम यह जो mirror है उसे fix करते जाएंगे आप अपने हिसाब से कोई भी design बना सकते हो पर आपको एक बात का यहाँ पे ध्यान रखना है कि यह जो mirror है वो equal distance में होने चाहिए जो mirror है उसका जो bit का distance है वो सही होना चाहिए अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं यह जो दूसरा circle है उसे मैंने यह 5 शेप के mirror से cover कर लिया है यह देखिए यहाँ पे भी मैंने distance का पूरा ध्यान रखा है अब बारे आती है हमारे तीसरे circle की तो तीसरे circle में हम करने वाले हैं round mirror को paste आप अपने mosaic art में कोई भी shape और size के mirror ले सकते हैं पर आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि जो आपकी design है उसके according ही आप mirror select करें यह देखिए यह मैंने सारे mirror जो है वो paste कर दिये है यह बहुत ही खूबसुरत लग रहा है और आपने देखा होगा कि इस में जो distance है वो equal ह तो चलो इसे side में रखते हैं अब बनाते हैं उसका paste यहाँ पे मैंने 3 चम्मच wall putty ले ली है और उसमें 3 चम्मच जितना ही हम favicol add कर देंगे आप कोई भी white glue ले सकते हैं यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है आप जितनी मात्रा में wall putty लेंगे उतना ही आपको favic use करना होगा अगर आपको requirement लगे तो थोड़ा हम पानी इसमें मिला देंगे तो यह देखिए यहाँ पे मैं pink color करने वाली हूँ तो यहाँ पे मैंने pink acrylic color लिया है अगर आप इसे white करना चाहे तो भी आपको white color इसमें मिलाना होगा यहाँ पे मुझे color light लग रहा था तो मैंने फिर से इसमें pink add कर दिया है और आप देख सकते हो यह lumps free हमने paste ready कर लिया है यह जो paste है उसमें एक भी lumps नहीं रहना चाहिए और इसकी consistency कुछ ऐसी होनी चाहिए कि वो अपने आप ना गिरे तो चलो हम इसे apply करके देखते हैं तो यहाँ पे मैं apply कर रही हूँ तो यह जो paste है व वो अपने आप नहीं फैल रहा है मुझे उसे फैलाना पड़ रहा है तो आपको भी ऐसा ही paste ready करना है अगर आप मेरी वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो तो प्लीज वीडियो को like कर देना और एक प्यारा सा comment कर देना कि आपको यह art कैसा लगा अगर आप यह art बनाते हो त प्लीज मेरे साथ मेरे instagram पे जरूर से share कीजेगा ऐसे ही interesting वीडियो के लिए मेरी चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले और बाजो में जो bell icon है उसे भी दबा देना ताकि में जो भी वीडियो लेक्या हूं तो उसकी notification आपको मिल जाए तो यह देखिए बातो बातो में हमन रहा है यहां अगर हम पहले ही mirror को clean कर लेंगे तो बात में हमें दिक्कत नहीं आएगी यह देखिए यह हमारा जो आठ है वो सुक के ready है अब हमें एक गिला कपड़ा लेना है और सारे mirror है उसे clean कर लेना है तो यह देखिए यह easily हो जा रहा है यह रहा इसका final look अगर वीडिय के नेक्स वीडियो में तब तक के लिए bye bye and